नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं SURENDER MOHAN PATHAK ji द्वारा लिखा गया एक रोमांचक उपन्यास KHALI MAKAN।
Part three.
सवाल पूछना मेरा फर्ज है। मरने वाले के कातिल का पता लगाना मेरी जिम्मेदारी है। कातिल को गिरफ्तार करके उसे उसके कुकृत्य की सजा दिलवाना मेरी नौकरी का हिस्सा है। लेकिन आपको इस बात को हवा नहीं देनी चाहिए कि जोसेफ के किसी औरत से ताल्लुकात हो सकते थे। अगर उसकी लाश के साथ किसी औरत की लाश भी पाई गई थी तो इसका मतलब यह नहीं कि मुझे मालूम है किस बात का मतलब क्या है और किस बात का मतलब क्या नहीं है। आप मुझे मेरा काम सिखाने की कोशिश मत कीजिए। मैं जानता हूँ मुझे क्या करना है और क्या नहीं करना। अंडरस्टैंड? वह खामोश रहा। उसने बेचैनी से पहलू बदला। अब आप जरा अपनी बहन जी को बुलाइए। वह किस लिए? लाश की शिनाख्त के लिए। उन्हें मेरे साथ मोर्ग में चलना होगा। उसके लिए तो मैं चल सकता हूँ। आप चल सकते हैं। आपके दूसरे भाई साहब भी चल सकते हैं, लेकिन मिसेस कॉटन को भी चलना होगा। मैं यह ज़रूरी नहीं समझता। मैं समझता हूँ ज़रूरी, प्रभुदयाल बड़ी सख्ती से बोला। लाश की शिनाख्त मकतूल की विधवा द्वारा करवाई जानी मैं ज़रूरी समझता हूँ। वह कुछ क्षण स्थिर नेत्रों से प्रभुदयाल को घूरता रहा। फिर वह बिना एक शब्द बोले घूमा और लंबे डग भरता हुआ कमरे से बाहर निकल गया। थोड़ी देर बाद वह अपनी बहन की बाहों थामे उसके साथ वापस लौटा। उनके पीछे चेहरे पर अवसाद की जगह असहिष्णुता के भाव लिए टोनी चल रहा था। चलिए, पीटर फ्रंकोजा बोला। सब लोग उठ खड़े हुए और इमारत से बाहर निकल आए। प्रभुदयाल के आदेश पर काशीनाथ वहीं रुक गया और प्रभुदयाल और मैं जीप में सवार हो गए। मैं जीप को स्टार्ट करके उसे गियर में डालने ही लगा था कि एकाएक प्रभुदयाल ने मेरी बांह पर हाथ रखकर मुझे रोका। मैंने प्रश्न सूचक नेत्रों से उसकी तरफ देखा। जरा ठहरो, वह बोला। मैंने इंजन बंद कर दिया। सामने गली में से कहीं से सीटी बजने की और लाठी जमीन से टकराने की आवाज आ रही थी। चौकीदार मालूम होता है, प्रभुदयाल बोला। तभी सामने एक व्यक्ति प्रकट हुआ। वह सीटी बजाता, हाथ में थमी लाठी जमीन पर पटकता चला आ रहा एक नेपाली था। स्वयं को कई निगाहों का केंद्र बना पाकर वह थमक कर खड़ा हो गया। इसे इधर बुलाओ, प्रभुदयाल बोला। मैं ड्राइविंग सीट से उतरा और आगे बढ़ा। प्रभुदयाल भी जीप से निकलकर सड़क पर आ खड़ा हुआ। मैं नेपाली चौकीदार को साथ लेकर प्रभुदयाल के समीप पहुंचा। क्या नाम है तुम्हारा? प्रभुदयाल ने अपने व्यवसाय सुलभ कड़े स्वर में पूछा।
बाज बहादुर साहब, वह सशंक भाव से बोला, तुम इस इलाके के चौकीदार हो? हाँ साहब। कब से कब तक चौकीदारी करते हो? रात दस से सुबह पाँच बजे तक साहब। इस गली से अक्सर गुजरते हो? हाँ साहब, हर आधे पौने घंटे बाद गुजरता हूँ साहब। यहाँ क्या देखा तुमने? साहब, मेरा मतलब है आज इस गली में चर्च के आसपास तुमने कोई असाधारण, कोई खटकने वाली बात देखी? नहीं साहब, कतई कुछ नहीं देखा। देखा तो साहब, लेकिन उसमें खटकने वाला तो कुछ नहीं था। वह अशा अशारा जो भी अभी आप बोला वैसा तो कुछ नहीं था। तो क्या देखा तुमने? साहब, कोई साढ़े ग्यारह बजे मैंने चर्च के अहाते में कुछ लोगों को दाखिल होते देखा था। कौन लोग थे वो? मालूम नहीं साहब, वे औरतें थीं या आदमी? औरतें भी थी साहब और आदमी भी थे। वे गए कहाँ थे? चर्च में? नहीं साहब, वे दाईं तरफ वाले मकान में गए थे। पादरी साहब के घर में? हाँ साहब। हम्म, प्रभुदयाल बोला। उसने एक गुप्त निगाह पीछे जीप में बैठे पादरी के संबंधियों की तरफ डाली। सबका ध्यान उनकी तरफ जरूर था, लेकिन प्रभुदयाल को विश्वास था कि वार्तालाप की आवाजें उन तक नहीं पहुंच रही थी। ठीक है, जाओ, एकाएक प्रभुदयाल बोला। हम फिर जीप में सवार हो गए। मोर्ग में लाशें तब भी अभी किश्ती में ही पड़ी थी। पोस्टमार्टम क्योंकि दिन में होना था, इसलिए उन्हें वहीं पड़ी रहने दिया गया था। प्रभुदयाल के संकेत पर मिसेस कॉटन और उसके दोनों भाई किश्ती के सामने पहुंचे। उन्होंने दम साधे किश्ती में निगाह डाली। एकाएक मिसेस कॉटन के मुंह से एक चीत्कार सी निकली। उसके भाइयों ने दाएं बाएं से उसके कंधे थामे और उसे जबरन किश्ती से परे हटा दिया। प्रभुदयाल ने प्रश्न सूचक नेत्रों से उनकी तरफ देखा। दोनों भाइयों ने सहमति में सिर हिलाया। प्रभुदयाल की निगाहें मिसेस कॉटन पर टिक गई। ये उसकी निगाहों का मंतव्य समझकर मिसेस कॉटन कंपित स्वर में बोली, मेरे पति हैं, reverend doctor Joseph Cotton. Prabhudayal ने पूछा, हाँ, और दूसरी लाश? दूसरी लाश किसकी है? मिसेस कॉटन ने आंखें बंद कर ली और एक आह भरी। आप इस स्त्री को पहचानती हैं? प्रभुदयाल ने पूछा। देखिए, झूठ ना बोलिएगा, मौजूदा हालात में झूठ बोलना बड़ी गलत हरकत होगी। हाँ, वह आह भरकर बोली, मैं पहचानती हूँ इसे। कौन है यह? मिसेस डेनिंग। पूरा नाम बताइए। पूरा नाम मुझे नहीं मालूम। आप इसे कैसे जानती हैं? यह चर्च में आया करती थी। यह चर्च में रविवार को होने वाले समूह गान में भी हिस्सा लिया करती थी।
कब से आ रही थी यह चर्च में? यही कोई तीन या चार साल से। रहती कहाँ थी यह? इसका पता मालूम है आपको? मालूम है, यह हडसन लेन के चौदह नंबर मकान में रहती है। आपको यह पता कैसे मालूम है? चर्च में आने वाले लोगों की एक मेलिंग लिस्ट चर्च में है। उस लिस्ट के मुताबिक सदस्यों के पतों पर ज़रूरी सर्कुलर वगैरह डाक से भेजे जाते हैं। चर्च की वैसी डाक मैं तैयार करती हूँ, इसलिए मुझे मिसेस डेनिंग का पता मालूम है। आई सी, यह हडसन लेन हुई कहाँ? चर्च के पास ही है। मिसेस डेनिंग का आपकी लिस्ट में बस इतना ही नाम लिखा है। लिस्ट में तो हो सकता है कि पूरा नाम हो, लेकिन मुझे पूरा नाम इस वक्त याद नहीं आ रहा। इसके परिवार के बारे में आप और कुछ जानती हो? उसने इनकार में सिर हिलाया। प्रभुदयाल ने दोनों भाइयों की तरफ देखा। मैं इसके पति को जानता हूँ, पीटर फ्रांकोजा बोला। उसके लहजे से ऐसा लग रहा था जैसे पुलिस की उस जवाब तलबी से उसे सख्त ऐतराज था, लेकिन मजबूरन उसे जवाब देने पड़ रहे थे। इसके पति का नाम विलियम डेनिंग है। वह कहीं केयर टेकर की नौकरी करता है। इनकी रोज नाम की एक बेटी भी है। जरा ऊपर जाकर देखो। प्रभुदयाल मुझसे संबोधित हुआ कि ड्यूटी पर कौन कौन है। जो कोई भी हो उसे यहाँ बुलाकर लाओ। मुझे कम से कम दो आदमियों की फौरन ज़रूरत है। यस सर, मैं बोला। दो मिनट में मैंने एक सब इंस्पेक्टर को और एक सिपाही को प्रभुदयाल के हुजूर में पेश कर दिया। सब इंस्पेक्टर का नाम सुधाकर था और वह मुश्किल से 25 साल का पुलिस में ताज़ा भर्ती हुआ था। हडसन लेन जानते हो कहाँ है? प्रभुदयाल ने पूछा। जानता हूँ साहब, सुधाकर तत्पर स्वर में बोला। लिंटन रोड के इलाके में है हडसन लेन। ठीक, फौरन वहाँ की चौदह नंबर इमारत पर जाओ। वहाँ विलियम डेनिंग नाम के एक साहब रहते हैं। उनको और उनकी रोज नाम की बेटी को तुमने फौरन यहाँ लेकर आना है। यहाँ पहले तुमने किश्ती में पड़ी स्त्री की लाश की उनसे शिनाख्त करानी है और फिर उन्हें ऊपर मेरे कमरे में लेकर आना है। समझ गए? Yes sir. और डेनिंग के मकान पर पहरेदारी के लिए एक आदमी छोड़ देना है, जिसने कि इस बात का ख्याल रखना है कि कोई संदिग्ध या अनवांछित व्यक्ति उस मकान में कदम न रखने पाए। Yes sir. वह सिपाही के साथ फौरन वहां से विदा हो गया। अब हमें इजाजत है? पीटर फ्रांकोजा बोला। सॉरी, अभी आपको रुकना पड़ेगा, प्रभुदयाल बोला। अभी मेरी तफ्तीश खत्म नहीं हुई। अभी आपने केवल लाश की शिनाख्त की है। अभी मैंने आपसे बहुत कुछ पूछना है। आप बराए मेहरबानी ऊपर मेरे कमरे में तशरीफ़ लाइए। वहाँ का माहौल यहाँ से बेहतर है। लेकिन क्या यह ज़रूरी है?
निहायत ज़रूरी है। ना होता तो मैं कभी आपको यूं तकलीफ ना देता। वह कुछ क्षण अनिश्चित सा खामोश खड़ा प्रभुदयाल का मुंह देखता रहा। इंस्पेक्टर साहब, अंत में वह बोला, आपने जो पूछना है वह आप मेरे से और मेरी बहन से भी पूछ सकते हैं। मतलब? प्रभुदयाल बोला, मैं चाहता हूं कि आप मेरे भाई को यहाँ से रुखसत हो जाने दें। वजह? आप जरा इधर आइए। वह इंस्पेक्टर को अपने भाई और बहन से थोड़ा परे ले गया। इंस्पेक्टर साहब, पीटर धीरे से बोला, लेकिन इतने धीरे से न बोला कि मैं न सुन सकता। टोनी का दिमाग कमजोर है। पागल है यह? प्रभुदयाल बोला। नहीं नहीं, वह बड़बड़ाया, पागल नहीं है। मैंने कहा है कि इसका दिमाग कमजोर है। यह ज़्यादा तनाव या दिमाग पर ज़्यादा दबाव बर्दाश्त नहीं कर सकता। इसके दिमाग पर जोर पड़े तो यह उत्तेजित हो जाता है और फिर कभी कभार कोई ऐसी हरकत कर बैठता है जो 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 कोई पागल ही कर सकता है। यही समझ लीजिए इंस्पेक्टर साहब, आपकी तफ्तीश, आपकी जवाब तलबी इसके दिमाग पर जोर डाल सकती है। मैं कोशिश करूंगा कि ऐसी नौबत न आए। प्रभुदयाल शुष्क स्वर में बोला, लेकिन मैं अभी इसे यहाँ से जाने नहीं दे सकता। यह अभी भी उत्तेजना के कगार पर खड़ा है, इसे आराम की ज़रूरत है। ज़रूर होगी, खुद मुझे आराम की ज़रूरत है। लेकिन यह आपको क्या बता सकता है? यही तो मैं जानना चाहता हूँ कि यह मुझे क्या बता सकता है। पीटर फ्रांकोजा के चेहरे पर सख्त नाराजगी के भाव प्रकट हुए, लेकिन वह मुंह से फिर कुछ न बोला। फ्रांकोजा बंधुओं को और उनकी बहन को इंस्पेक्टर प्रभुदयाल के निर्देश पर मैंने पहली मंजिल के रिसेप्शन पर बिठा दिया। ऐसा करने की वजह इंस्पेक्टर ने यह बताई कि वह उन तीनों से अलग अलग बात करना चाहता था और इसलिए उन्हें बारी बारी अपने कमरे में बुलाना चाहता था। लेकिन ऐसी कोई नौबत आने से पहले बंसल वहां वापस लौट आया। उसके चेहरे पर लिखा था कि जॉर्ज टाउन में घटनास्थल के अड़ोस पड़ोस से उसकी पूछताछ बेकार नहीं गई थी। क्या हुआ? प्रभुदयाल ने उत्सुक भाव से पूछा। साहब, वह बोला, मैंने अड़ोस पड़ोस के लोगों को सोते से जगाकर उनसे पूछताछ की थी। पड़ोस के दो लोगों का कहना है कि उन्होंने गोली चलने की आवाज़ सुनी थी। दोनों का ही दावा है कि गोली लगभग पौने नौ बजे चली थी। एक पड़ोसी लीलावती नामक एक महिला है जो खबरें सुनने के लिए ठीक पौने नौ बजे के आसपास रेडियो ज़रूर लगाती है। उसका कहना है कि खबरें अभी शुरू ही हुई थी कि उसके कानों में ऐसी आवाज़ पड़ी थी जैसे कि गोली चलने से पैदा होती है। उसने क्या एक ही गोली चलने की आवाज़ सुनी थी? कम से कम दो गोलियां चली होने की चुगली तो लाशें ही कर रही हैं। उसने भी दो ही गोलियां चलने की आवाज़ सुनी थी साहब। एक के बाद एक चली दो गोलियों की आवाज़, एक के फौरन बाद एक नहीं साहब, तीन चार मिनट के वक्फे से।
गोली की आवाज़ से आंदोलित होकर उसने खिड़की से बाहर भी झांका था, लेकिन बाहर उसे कुछ दिखाई नहीं दिया था। वह गोली की आवाज़ पहचानती है। वह मिलिट्री से कर्नल के रैंक पर रिटायर हुई डॉक्टर है। गोली की आवाज़ वह बखूबी पहचानती है। आई सी। दूसरा शख्स कौन है जिसने गोली की आवाज़ सुनी थी? वह एक लड़का था जो नाइट शो में फ़िल्म देखने जा रहा था। उसका नाम मानक है। वह कहता है कि घर से निकलने से पहले उसने खास तौर से घड़ी देखी थी, यह जानने के लिए कि उसके पास वक्त पर सिनेमा पहुँच जाने के लिए कितना वक्त था। उसने पौने नौ बजे के करीब घड़ी देखी थी और वह कहता है कि घर से बाहर रखते ही उसे पहली गोली के चलने की आवाज़ आई थी। वह भी यही कहता है, एक दो गोलियाँ चली थी और दोनों के चलने में तीन चार मिनट का वक्फा था। जी हाँ, इससे तो हत्या का समय बखूबी निर्धारित हो जाता है। इससे तो साफ़ ज़ाहिर होता है कि हत्याएँ पौने नौ बजे हुई थी। जी हाँ, लेकिन तीन चार मिनट का वक्फा क्यों था दोनों गोलियाँ चलने के टाइम में? बंसल खामोश रहा। इसका तो मतलब यह हुआ कि दोनों को एक साथ शूट नहीं किया गया था। इसका तो मतलब यह हुआ कि दोनों ने एक साथ KHALI MAKAN में कदम नहीं रखा था। पहले एक जना वहाँ पहुँचा और वहाँ कहीं छुपे खड़े हत्यारे ने उसे शूट कर दिया। फिर तीन चार मिनट बाद दूसरा जना वहाँ पहुँचा तो हत्यारे ने उसे भी शूट कर दिया। ऐसा ही हुआ होगा साहब, बंसल बोला। लेकिन फिर हत्यारे ने स्त्री का गला क्यों काटा? उसका काटा तो पादरी का क्यों नहीं काटा? अगर सिर को धड़ के साथ ही बरामदगी के लिए किश्तों में छोड़ना था तो गला काटने की ज़रूरत क्या थी? क्या गोरख धंधा है? आखिर सवाल प्रभुदयाल ने मुझसे किया था। मैं जानबूझकर परे देखने लगा। खैर, प्रभुदयाल ने एक गहरी सांस दी और फिर बंसल से संबोधित हुआ, तुम आगे बढ़ो। और क्या जाना तुमने वहाँ से? साहब, बंसल बोला, लीलावती ने दो बातें और भी बताई हैं जो दिलचस्पी से खाली नहीं। वे क्या? लीलावती का घर पंद्रह नंबर इमारत से बिल्कुल अगला है। वह कहती हैं कि पिछले महीने उसने कई बार पंद्रह नंबर इमारत से अजीब तरह की ठक ठक की आवाज़ें आती सुनी थी। कैसी आवाज़ें? जैसे कोई चीज़ हथौड़े से ठोकी जा रही हो, जैसे कोई चीज़ आरी से काटी जा रही हो। यह बात लीलावती गारंटी से कहती है। यस सर, इससे तो हमारी इस थ्योरी को बल मिलता है कि किश्ती पंद्रह नंबर इमारत के भीतर ही ठोक पीट कर तैयार की गई थी। यस सर। बंसल, कल के लिए एक और काम नोट कर लो। जॉर्ज टाउन के इलाके के आसपास से इमारती लकड़ी के हर डीलर से पूछताछ करो कि क्या पिछले महीने किसी ने उससे इतने लंबे लंबे तख्ते खरीदे थे जिनमें की किश्ती तैयार की जा सकती हो। उसी इलाके की हार्डवेयर की दुकानों से यह भी पता करो कि क्या वहाँ से किसी ने बढ़ईगिरी से काम आने वाले सभी औज़ार एक साथ खरीदे थे।
यस सर, बंसल संदिग्ध स्वर में बोला। प्रत्यक्षता उसे वह काम बहुत कठिन लग रहा था और मुमकिन हो तो खरीदार का हुलिया भी मालूम करने की कोशिश करना। यस सर। और तुमने धनीराम को मिली टेलीग्राम के बारे में भी पता करना है कि क्या वह वाकई तारकपुर से भेजी गई थी। टेलीग्राम भेजने के लिए एक फॉर्म भरना पड़ता है। उस टेलीग्राम फॉर्म की फोटो कॉपी मुहैया करो और मुमकिन हो तो फॉर्म भरकर तार घर में पेश करने वाले का हुलिया भी मालूम करने की कोशिश करो। Yes sir. और दूसरी दिलचस्प बात क्या है जो तुम्हें लीलावती ने बताई है? साहब, लीलावती कहती है कि बगल के मकान में रह रहे किराएदार कोई डेढ़ साल से वहां रह रहे थे। यह कोई ताली बजाकर खुश होने लायक खोज नहीं। यह बात तो हमें चौकीदार धनीराम से भी मालूम हो चुकी है। सॉरी सर, बंसल हड़बड़ाकर बोला। What sorry sir, Prabhudayal कड़े स्वर में बोला। जब धनीराम ने यह बात बताई थी तो तुम भी मेरे साथ उसके सामने मौजूद थे। कहाँ ध्यान रहता है तुम्हारा? बंसल का चेहरा शर्म से लाल हो गया। कोई और बात बोलो। और तो कोई बात नहीं साहब। ठीक है, अब सुनो तुमने क्या करना है। यहाँ मैं जिस शख्स को भी बुलाऊं तुमने उसे पानी का गिलास पेश करना है। वह गिलास एकदम साफ सुथरा हो और उस पर किसी की उंगलियों के निशान न हो। वह शख्स पानी पी चुके तो गिलास को संभाल कर फिंगरप्रिंट एक्सपर्ट के ऑफिस में पहुंचा देना। हर आगंतुक के लिए नया गिलास इस्तेमाल करना, इसलिए कुछ गिलासों का इंतजाम कर लो। यस सर, मैं कुछ लोगों की जानकारी के बिना उनके फिंगरप्रिंट हासिल करना चाहता हूँ। वे मुआजिज लोग हैं और सीधे फिंगरप्रिंट्स मांगे जाने पर ऐतराज कर सकते हैं कि उनके साथ अपराधियों जैसा व्यवहार किया जा रहा है। I understand sir. I am glad that you do, Prabhudayal शुष्क स्वर में बोला। Now get going. Bansal वहां से विदा हो गया। तुम, प्रभुदयाल मेरे से बोला, मिसेस कॉटन को बुलाकर लाओ। मैं रिसेप्शन पर पहुंचा। मुझे देखकर मिसेस कॉटन और उसके दोनों भाई उठकर खड़े हो गए। मैंने उन्हें समझाया कि इंस्पेक्टर साहब ने केवल मिसेस कॉटन को तलब किया था। यह नहीं हो सकता, पीटर फ्रांकोजा बोला। मेरी बहन इस वक्त बहुत नर्वस हालत में है, हमारा इनके साथ मौजूद रहना जरूरी है। यह कोई तरीका है सवाल पूछने का? टोनी फ्रांकोजा भुनभुनाया। तुम अपने इंस्पेक्टर को कह दो, पीटर बोला, कि ये यूं उसके सामने पेश नहीं हो सकती। उसने इनसे जो पूछना है हमारे सामने पूछे। कोई ज़रूरत नहीं, मिसेस कॉटन अपने स्थान से उठती हुई गंभीरता से बोली। हम इंस्पेक्टर की ही मर्जी चलने देंगे, लेकिन मुझे अकेली को वह खा नहीं जाएगा पीटर। लेकिन फिर भी फिर भी अपने हक की हिफाजत के लिए हम कानूनी राय हासिल कर सकते हैं। तुम जॉर्ज से संपर्क स्थापित करो। जॉर्ज तो सुप्रीम कोर्ट के केस के सिलसिले में दिल्ली गया हुआ है। ओह, वैसे उसके कल तक लौट आने की उम्मीद है। अगर वह कल न लौटा तो? मैं कल दिल्ली ट्रंक कॉल करके उससे संपर्क स्थापित करने की कोशिश करूंगा। वह कल लौटने का इरादा न भी रखता होगा तो मैं उसे दरख्वास्त करूंगा कि वह लौट आए। ठीक है मिस्टर पीटर फ्रोकोन्जा मेरी तरफ घूमकर बोला। जॉर्ज सैमसन बहुत बड़ा वकील है। अगर तुम लोगों ने हमारे साथ कोई जाति की तो वह तुम सबको ठीक कर देगा, वर्दियां उतरवा देगा तुम्हारी। टोनी बोला। आप चल रही हैं? मैं मिसेस कॉटन से बोला। चलो। अपने भाइयों को एक बार फिर वहीं मौजूद रहने का निर्देश देकर वह मेरे साथ हो ली। मैंने उसे इंस्पेक्टर प्रभुदयाल के कमरे में पहुंचा दिया। बैठिए, प्रभुदयाल सहानुभूतिपूर्ण स्वर में बोला। Thank you, वह उसके सामने एक कुर्सी पर बैठती हुई बोली। बंसल, मैडम को पानी पिलाओ। बंसल ने एक ट्रे में रखा एक चमचमाता हुआ गिलास मिसेस कॉटन के सामने पेश किया। मिसेस कॉटन ने ट्रे में से गिलास उठा लिया। बंसल बड़े अदब की मुद्रा बनाए ट्रे हाथ में लिए उसके पहलू में खड़ा रहा। मिसेस कॉटन ने पानी पीकर गिलास वापस ट्रे में रख दिया। इस प्रकार बंसल गिलास को खुद छूने से बच गया। वह ट्रे के साथ फौरन वहां से बाहर निकल गया। मिसेस कॉटन, प्रभुदयाल मीठे स्वर में बोला, आपको जो असुविधा हो रही है उसके लिए मैं आपसे क्षमा प्रार्थी हूँ, लेकिन आप समझती ही होंगी कि जो कुछ भी किया जा रहा है एक उद्देश्य के लिए किया जा रहा है। किसी नापाक आदमी ने आपके पति का कत्ल कर दिया है और मुझे पूरा विश्वास है कि आप ऐसा हरगिज नहीं चाहेंगी कि वह आदमी अपनी करतूत की सख्त से सख्त सजा पाने से बच जाए। वह खामोश रही। मैं आपका बहुत कम वक्त लूंगा मैडम। शुक्रिया। आप अपना पूरा नाम बताएंगी? मिसेस एलिजाबेथ फ्रांकोजा कॉटन। आपकी उम्र? अड़तीस साल। शादी हुआ कितना अरसा हो गया? तकरीबन बारह साल। कोई बाल बच्चा? उसने इनकार में सिर हिलाया। रात को आपके पति किस वक्त घर से गए थे? आठ बजे। पहले भी बताया था मैंने। उन्होंने यह नहीं बताया था कि वे कहाँ जा रहे थे? बताया था। अच्छा, प्रभुदयाल विस्मित भाव से बोला। बताया था? हाँ। कहाँ जाने को कहकर गए थे वे? अपनी स्टडी में। वह कहाँ हुई? चर्च की इमारत में। वे कहकर गए थे कि वे दो तीन घंटे के लिए अपनी स्टडी में जा रहे थे। ओह, यानी कि वे कहीं दूर नहीं गए थे। कहा तो उन्होंने यही था कि वे स्टडी में जा रहे थे। हमारे घर और चर्च के बीच की पुलिया पार करके उन्हें चर्च में दाखिल होते भी मैंने देखा था।
लेकिन ज़ाहिर है कि वे वहाँ टिके नहीं थे। वह खामोश रही। रात को स्टडी में इतनी देर वे क्या करने का इरादा रखते थे? स्टडी ही करने का इरादा रखते थे। आपकी जानकारी के लिए मेरे पति रिसर्च स्कॉलर थे। ईसा के दस आदेशों पर थीसिस तैयार करके वे विधिवत डॉक्टरेट की सनद हासिल कर चुके थे। अभी भी वे किसी और विषय पर थीसिस तैयार कर रहे थे। अपनी रिसर्च के लिए उन्हें रात को ही समय मिलता था। आई सी। जब दो तीन घंटे बाद वे वापस नहीं लौटे थे तो आप उन्हें स्टडी में देखने ज़रूर गई होंगी। मैं गई थी। स्टडी की जलती बत्ती दूर से ही दिखाई देती है, इसलिए पहले तो मैं जलती बत्ती से ही आश्वस्त होकर बैठी रही कि वे ज़रूर वहीं होंगे। लेकिन जब आधी रात हो जाने तक भी वे न लौटे तो मुझे स्टडी में जाना पड़ा। वे वे वहाँ नहीं थे। स्टडी की बत्ती जल्दी छोड़कर वे बीच में कहीं चले गए थे। कहाँ? क्यों? मुझे नहीं मालूम। कोई अंदाज़ा? वह सोचने लगी। कोई अंदाज़ा? प्रभुदयाल ने अपना सवाल दोहराया। उनकी स्टडी में जाने से पहले उनके लिए एक टेलीफोन कॉल आई थी। हो सकता है उनके कहीं जाने का ताल्लुक उस टेलीफोन कॉल से हो। वह कॉल किस वक्त आई थी? पौने सात बजे। ठीक पौने सात बजे? जी हाँ। टाइम का इतना सही अंदाज़ा क्यों कर है आपको? इत्तेफाक से इत्तेफाक से ही मेरी निगाह रेफ्रिजरेटर पर रखी टाइम पीस पर पड़ गई थी। आपकी टाइम पीस टाइम ठीक देती है? जी हाँ, एकदम। तो ठीक पौने सात बजे वह कॉल आई थी। जी हाँ। किसकी कॉल थी? यह मुझे नहीं मालूम। दरअसल मैं उस वक्त किचन में थी। टेलीफोन बेडरूम में है। वे बेडरूम में संबंध बाथरूम में थे। सारे दिन के बाद वे उसी समय बाहर से लौटे थे और शायद हाथ मुंह धो रहे थे। मैं किचन से निकलकर टेलीफोन सुनने के लिए बेडरूम की तरफ बढ़ी तो थी, लेकिन तभी उन्होंने वहां पहुंचकर रिसीवर उठा लिया था। फोन पर आपके पति ने क्या कहा था, वह आपने सुना तो होगा? उनके मुंह से निकला एक ही फिक्रा मेरे कान में पड़ा था। वे टेलीफोन पर किसी को कह रहे थे, मैं आठ बजे वहां पहुंच जाऊंगा। क्या यह हो सकता है कि उनकी बात मिसेस डेनिंग से हो रही हो और वे उसी के साथ आठ बजे की अपॉइंटमेंट फिक्स कर रहे हों? मुझे नहीं पता दूसरी ओर से कौन बोल रहा था, लेकिन प्रभुदयाल ने जिद की, वह फोन कॉल मिसेस डेनिंग की हो सकती थी। उसने उत्तर न दिया। आपको अपने पति के मिसेस डेनिंग में ताल्लुकात की वाकिफियत थी? उनके ऐसे कोई ताल्लुकात नहीं थे जिनकी वाकिफियत मुझे होती या मुझे रखनी पड़ती। आपको इस बात पर कभी शक भी नहीं हुआ कि आपके पति के उस औरत से कोई नाजायज ताल्लुकात थे?
जब ऐसे कोई ताल्लुकात थे ही नहीं तो शक का क्या मतलब? इस बारे में अब आपका क्या ख्याल है? वही जो हमेशा था। मैं जानती हूँ, मेरा पति मुझसे बेवफाई करने का ख्याल भी नहीं कर सकता था। यानी कि आप दोनों के बीच में तलाक की नौबत आने जैसी तो कोई बात ही नहीं थी। तलाक? जी हाँ। मिस्टर इंस्पेक्टर, आपकी जानकारी के लिए जिस खानदान से मैं ताल्लुक़ रखती हूँ, उसमें तलाक का ख्याल भी करना पाप समझा जाता है। हम बहुत धर्मपरायण लोग हैं और शादी को ऐसी रिश्तेदारी मानते हैं जिसे केवल मौत ही तोड़ सकती है। विश्वास नहीं होता, आप लोग क्रिश्चियन हैं, आपके यहाँ तो तलाक। सब क्रिश्चियन एक जैसे नहीं होते। बात नाजायज़ ताल्लुकात की हो रही थी मिस्टर इंस्पेक्टर। अगर उन लोगों में कोई नाजायज़ ताल्लुकात नहीं थे तो उनकी लाशें यूं एक साथ किश्ती में क्यों कर पाई गई? क्या हालात ही हकीकत की चुगली नहीं कर रहे? नहीं कर रहे। मिस्टर इंस्पेक्टर, यह मत भूलिए कि मेरा पति एक पादरी था। अपने धर्म के अनुयायियों की दुश्वारियों की दास्तान गोपनीय ढंग से सुनना तथा उनसे निजात पाने की उन्हें सहानुभूतिपूर्ण राय देना उसकी जिम्मेदारी थी। लोगों की पापपूर्ण आत्मस्वीकारोक्तियां सुनकर उन्हें पश्चाताप के लिए प्रेरित करना उनका धर्म था। मिसेस डेनिंग का भी मेरे पति से कुछ ऐसा ही रिश्ता था। आपकी जानकारी के लिए उसका पति विलियम डेनिंग एक पक्का शराबी है। मेरे पति ने मुझे बताया था कि वह नशे में अपनी बीवी से मारपीट तक कर बैठता था। उनकी रोज नामक एक युवा पुत्री भी है और मेरा पति इस बात को लेकर बहुत चिंतित था कि उनके घर के गंदे माहौल का कोई गलत असर रोज के अपरिपक्व मस्तिष्क पर पड़ सकता था। लेकिन इन बातों का आपके पति की मौत से क्या रिश्ता? अगर मिसेस डैनिंग और आपके पति में केवल यही रिश्ता स्थापित था कि वह चर्च का पादरी था और वह चर्च में आने वाली एक ऐसी स्त्री थी जो अपनी दुश्वारियां अपने पादरी को सुनाकर उससे मार्गनिर्देशन हासिल करना चाहती थी, तो उनका इकट्ठे कत्ल कैसे हो गया? इसकी वजह तो कोई मामूली ही होगी, लेकिन लगता है आप पुलिस वाले इसका कोई गलत मतलब निकाले बिना नहीं मानेंगे। हमारा ऐसा कोई इरादा नहीं है, लेकिन साथ ही हकीकत को झुटलाने का भी हमारा इरादा नहीं है। जिसे आप हकीकत करार दें, ज़रूरी नहीं वही हकीकत हो, लेकिन जो आंखों से दिखाई दे रहा है उसे कई बार आंखें भी धोखा खा जाती हैं। चलिए ऐसा ही सही, आप कहती हैं कि पादरी साहब आठ बजे के करीब घर से निकले थे। जी हाँ, वह आखिरी वक्त था जबकि आपने उनकी सूरत देखी थी। जी हाँ, जीवित मैंने उन्हें तब आखिरी बार ही देखा था, लेकिन अब मोर्ग में। I understand. अब बराए मेहरबानी आप मुझे यह बताइए कि पादरी साहब के घर से निकल जाने से लेकर हमारे वहां पहुंचने तक आप क्या करती रहीं?
पहले मैंने घर का कामकाज खत्म किया, फिर कुछ चिट्ठियां लिखी और फिर एक नॉवल पढ़ने बैठ गई। साथ साथ आप अपने पति के लौटने का इंतज़ार भी करती रही। हाँ, नॉवल कब तक पढ़ा आपने? कोई ग्यारह बजे तक। और अपने पति के वापस ना लौट आने से फिक्रमंद होना आपने कब शुरू किया? आधी रात के करीब मुझे फिक्र होने लगी थी कि वे अभी तक वापस नहीं लौटे थे। तब भी आप नॉवल पढ़ रही थी? जी नहीं, तब मैं बिस्तर में थी और सोने की कोशिश कर रही थी। मेरा भाई टोनी पहले ही सो चुका था, लेकिन मैं सोने में कामयाब नहीं हो पा रही थी। आधी रात के करीब मैं अपने बिस्तर में से निकली थी और बाहर की पुलिया लांघ कर चर्च तक पहुंची थी। वहां मैंने पाया था कि मेरे पति अपने स्टडी में नहीं थे। तब मैं घबरा गई थी। उसी घबराहट के आलम में मैंने अपने दूसरे भाई पीटर को फ़ोन किया था। उसने मेरा हौसला बढ़ाया था और कहा था कि घबराऊं नहीं और अगर दो बजे तक वे वापस न लौटे तो मैं उसे दोबारा फ़ोन करूं। मैं वापस अपने बेडरूम में आ गई और कढ़ाई के काम में मन लगाने की कोशिश करती उनका इंतज़ार करने लगी। फिर एक आदमी वहां पहुंचा और आकर मेरे पति के बारे में सवाल करने लगा। तब मुझे यह बात नहीं मालूम थी, लेकिन अब मैं जानती हूँ कि वह एक पुलिस वाला था जो बाद में आपके साथ भी हमारे यहाँ आया था। फिर भी उसका मेरे पति के बारे में पूछने का ढंग कुछ ऐसा था कि मुझे अनायास ही उनके अनिष्ट की आशंका सताने लगी थी। आपने हमारे उस आदमी के आगमन के बारे में अपने भाई को बताया था? टोनी को या पीटर को? किसी को भी। मैंने पहले तो किसी को भी नहीं बताया था, लेकिन बाद में जब मैं बहुत घबरा गई थी तो उसके बारे में मैंने पीटर को फिर फ़ोन किया था। उसने क्या कहा था? उसने कहा था कि वह फ़ौरन मेरे पास आ रहा था। आई सी। लेकिन उसके पहुंच पाने से पहले आप लोग वहां पहुंच गए थे। आप हमारे सामने भी पीटर को फ़ोन करने गई थी। हाँ, लेकिन तब तक पीटर घर से निकल चुका था। वह पहले ही चर्च की तरफ रवाना हो चुका था। आप कहती हैं कि आपके पति को जो टेलीफोन कॉल आई थी वह पौने सात बजे के करीब आई थी, लेकिन वे आठ बजे घर से निकले थे। उस दौरान उस टेलीफोन वाले को लेकर आप दोनों के बीच कोई बात नहीं हुई? नहीं। आपने भी इस बारे में उनसे कुछ नहीं पूछा? नहीं, अपने पति की अपॉइंटमेंट के बारे में मैं उनसे कभी कोई सवाल नहीं करती थी। उन्होंने कभी कुछ बताना होता था तो वे खुद ही बताते थे। उन्होंने फ़ोन पर कहा था मैं आठ बजे वहाँ पहुँच जाऊँगा। जी हाँ, लेकिन आठ बजे तो अभी वे घर से निकले थे और अगर आपने स्टडी की बत्ती जलती देखी थी तो चाहे थोड़ी देर के लिए सही, लेकिन एक बार तो वे स्टडी में ज़रूर ही गए होंगे। जाहिर है।
इस लिहाज से तो वे आठ बजे जहाँ पहुँचना चाहते थे, वहाँ नहीं पहुँच पाए होंगे। वे लेट पहुँच गए होंगे। उनकी निगाह में उनकी वह अपॉइंटमेंट कोई खास महत्वपूर्ण नहीं रही होगी। लेकिन जब आदमी अपनी ज़ुबान से कहता है कि वह फलां वक्त नहीं पहुंचेगा तो अपनी बात पर खरा उतरने की वह कोशिश तो करता है। खामखा गलत बयानी का क्या फ़ायदा? और वह भी एक पादरी के लिए। उन्होंने आठ बजे का अपॉइंटमेंट फिक्स की, लेकिन आठ बजे वे घर से निकले। ऐसा क्यों कर हुआ? मुझे नहीं पता। वह तनिक तिक्त स्वर में बोली, ऐसा क्यों कर हुआ? ऐसा दो तरीकों से हो सकता है। एक तो यह कि आपका वक्त का अंदाज़ा सही नहीं रहा होगा। वे आठ बजे से पहले घर से निकले होंगे। दूसरी यह कि उन्होंने कहीं करीब ही जाना होगा। आपको दोनों में से कौन सी बात ठीक लगती है? दोनों में से कोई भी बात ठीक हो सकती है। आखिर मैं बाइबल पर हाथ रखकर कसम खाकर तो कह नहीं सकती कि वे आठ ही बजे घर से निकले थे। आपकी राय में आपके पति होम लविंग व्यक्ति थे? घर बार से लगाव था उन्हें? बहुत था। हाल ही में वे नगर से बाहर कहीं गए थे? नहीं, कहीं भी नहीं। थोड़े से अरसे के लिए भी नहीं। नहीं। हम्म आपके घर में आपके साथ आपके भाई टोनी के अलावा और कौन रहता है? कोई नहीं। रात को आपके यहाँ कुछ लोगों का आगमन हुआ था। वे लोग कौन थे? रात को हमारे यहाँ कोई नहीं आया था। मैं आधी रात से पहले की, कोई साढ़े ग्यारह बजे की बात कर रहा हूँ। आप कितनी भी बजे की बात कीजिए, रात को हमारे यहाँ कोई नहीं आया था। प्रभु दयाल ने गौर से उसे देखा। उसने इतने निडर भाव से प्रभु दयाल से निगाहें मिलाई कि अंत में प्रभु दयाल को ही निगाहें झुकानी पड़ी। स्त्री झूठ बोल रही थी, इस बात की उसे गारंटी थी। आज बहादुर नाम का चौकीदार झूठ बोलता नहीं हो सकता था। उसके झूठ बोलने में उसका कोई स्वार्थ नहीं था। फ़िलहाल प्रभु दयाल ने जानबूझकर उसे उस विषय पर और न कुरेदा। अब एक आखिरी सवाल और, वह बोला, आप किसी ऐसे शख्स को जानती हैं जो आपके पति का कत्ल कर सकता हो या जिसने कभी आपके पति को जान से मार देने की धमकी दी हो या जिसे आपके पति की मौत से फ़ायदा हो? जानती हूँ। उसका वह उत्तर इतना अप्रत्याशित था कि प्रभुदयाल हक्का बक्का सा उसका मुँह देखने लगा। आप जानती हैं? वह हैरानी से बोला। उसने धीरे से सहमति में सिर हिलाया। आप जानती हैं आपके पति का कत्ल किसने किया है? नहीं, लेकिन अभी तो आप, आपने मुझसे यह नहीं पूछा था कि क्या मैं जानती हूँ मेरे पति का कत्ल किसने किया है। आपने मुझसे पूछा था क्या मैं किसी ऐसे शख्स को जानती हूँ जो मेरे पति का कत्ल कर सकता हो या उनकी मौत का ख्वाहिशमंद हो। ऐसे एक शख्स को तो मैं जानती हूँ, लेकिन मैं यह दावा नहीं कर सकती कि उसने मेरे पति का कत्ल भी किया है।
ओह, कौन है ऐसा शख्स? विलियम डैनिंग। वह बेहिचक बोली। उस स्त्री का पति जिसकी लाश आपके पति की लाश के साथ किश्ती में पाई गई थी? जी हाँ, वह आदमी पक्का शराबी है और नशे की हालत में बहुत फसादी हरकतें करता है। मारपीट पर उतारू हो जाना उसके लिए मामूली बात है। मैंने पहले ही कहा है कि वह अपनी बीवी को पीटता था। अपनी चर्च के पादरी की हैसियत में और अपनी क्रिश्चियन कम्युनिटी के रहनुमा की हैसियत में मेरे पति महसूस करते थे कि ऐसे वायलेंट आदमी की छत्र छाया में रोज का भरण पोषण होना उसके साथ जाती थी। वे ऐसी कोशिश में थी कि कानूनी तौर पर रोज को अपनी ऐबी पिता की छत्र छाया से मुक्ति दिलाई जा सके। विलियम डेनिंग को जब यह बात पता लगी थी, वह क्रोध से आग बबूला हो उठा था और उसने मेरे पति को जान से मार देने की धमकी दी थी। कब? कहाँ? कुछ दिन पहले, चर्च में, धर्मोपदेश के बाद कई लोगों के सामने बहुत लोगों ने उसे मेरे पति को यह धमकी देते सुना था। ऐसे लोगों के नाम जान लेने में आप मामूली पूछताछ से ही कामयाब हो जाएंगे। आप भी तो जानती होंगी ऐसे लोगों के नाम। मैं नहीं जानती, वह फसाद मेरे सामने नहीं हुआ था। मुझे तो बाद में चर्च के एक कर्मचारी ने यह बात सुनाई थी। उस कर्मचारी का नाम ही बताइए। एल्बर्ट। हम्म, मैडम, अब मैं आपसे एक दरख्वास्त करना चाहता हूँ। क्या? आपके पति के हत्यारे को तलाश करने के लिए आपके घर की तलाशी लेना हमारे लिए निहायत ज़रूरी है। मैं यह चाहता हूँ कि आप इस काम की हमें स्वेच्छा से इजाज़त दें। ऐसी तलाशी से क्या हासिल होगा आपको? कोई ऐसा सूत्र जो हत्यारे की शिनाख्त में सहायक सिद्ध हो सके। कब तलाशी लेना चाहते हैं आप? फौरन, अभी। ऐसी तलाशी आप जबरन ले सकते हैं? नहीं, मैंने पहले ही अर्ज किया है कि मैं चाहता हूं कि आप इस काम की हमें स्वेच्छा से इजाज़त दें। मैं ऐसी इजाज़त नहीं दे सकती। मैं कोई अभद्र बात नहीं कहना चाहता मैडम, लेकिन यह तलाशी आपकी इजाज़त के बिना भी हो सकती है। लेकिन अभी आपने कहा था कि आप जबरन तलाशी नहीं ले सकते। मैंने ठीक कहा था, लेकिन ऐसी तलाशी के लिए मैं कोर्ट से ऑर्डर हासिल कर सकता हूँ और जब तक वह ऑर्डर हासिल नहीं हो जाता तब तक मैं आपको फर्दर क्वेश्चनिंग के लिए यहीं रोके रख सकता हूँ। वह सोच में पड़ गई। प्रत्यक्षता इतनी नादान वह नहीं थी कि वह इंस्पेक्टर की बात की गंभीरता को या उस बात में छुपी धमकी को न समझ पाती। मैं अपने भाइयों से बात करना चाहती हूँ, अंत में वह बोली। I am sorry madam, Prabhu Dayal बड़ी सख्ती से बोला। तलाशी के मामले में आपके असहयोग की सूरत में यह भी मुमकिन नहीं होगा।
मैं क्या अपने आप को गिरफ्तार समझूं? नहीं, अभी नहीं, प्रभुदयाल बड़े अर्थपूर्ण स्वर में बोला। फिलहाल आप फर्दर क्वेश्चनिंग के लिए अपने आप को पुलिस की हिरासत में समझिए। यह आपकी जाति है, यह गैर कानूनी हरकत है। दोनों में से कोई बात नहीं, हम सिर्फ अपनी ड्यूटी भुगता रहे हैं। हमारे घर की तलाशी से आपको कुछ हासिल नहीं होने वाला। मुमकिन है, सरासर मुमकिन है। आप लोग खामखा मेरे घर को अस्त व्यस्त कर डालेंगे। ऐसा कुछ नहीं होगा, मैं गारंटी करता हूँ कि ऐसा नहीं होगा। और तलाशी मेरी मौजूदगी में होगी? जाहिर है। ठीक है फिर तो आप स्वेच्छा से तलाशी से इजाज़त दे रही हैं। और चारा ही क्या है? वह असहाय भाव से बोली। Thank you, thank you very much. वह खामोश रही। मैं अभी अपने एक सब इंस्पेक्टर को आपके साथ रवाना करता हूँ। उसने सहमति में सिर हिलाया। प्रभुदयाल ने सब इंस्पेक्टर बंसल को तलब किया और उसे आवश्यक निर्देश देकर मिसेस कॉटन के साथ रवाना होने का आदेश दिया और एल्बर्ट नाम के चर्च के उस कर्मचारी को भी तलाश करना जिसके सामने विलियम डेनिंग ने हतप्राण को जान से मार डालने की धमकियां दी थी। उस घटना के अन्य गवाहों के जो नाम वह बताए, तुमने और काशीनाथ ने मिलकर उन्हें भी टटोलना है, समझ गए? यस सर, बंसल तत्पर स्वर में बोला। अब जाओ। बंसल मिसेस कॉटन के साथ वहां से विदा हो गया। वह दरवाजे की चौखट पर ही पहुंचा था कि प्रभुदयाल ने उसे पीछे से आवाज लगाई। उसने घूम कर देखा तो प्रभुदयाल ने उसे करीब आने का संकेत दिया। बंसल मिसेस कॉटन को बरामदे में ही खड़ा छोड़कर प्रभुदयाल के पास पहुंचा। तलाशी के दौरान प्रभुदयाल धीरे से बोला, यह औरत तुम्हारी निगाहों से ओझल नहीं होनी चाहिए। यह घर में मौजूद किसी चीज को गायब करने की कोशिश कर सकती है। ऐसी कोई चीज घर में होगी? बंसल संदिग्ध भाव से बोला। हो सकती है, तलाशी भी हो सकती है। यह बात इसे अभी मालूम हुई है, इसलिए अगर घर में कोई ऐसी चीज होगी तो वह उसे पहले ही गायब करके तो आई नहीं होगी, लेकिन वह अब ऐसा करने की कोशिश कर सकती है। मैं ऐसी नौबत नहीं आने दूंगा साहब। गुड, आदमी ज़्यादा लेकर जाना। बेहतर, जाओ। वह चला गया। फिर सतपाल नामक एक सिपाही को बुलाकर उसे समझाया गया कि बंसल की जगह कैसे अपने आगंतुकों को शीशे के गिलासों में इस प्रकार पानी पिलाना था कि उनकी उंगलियों की स्पष्ट छाप गिलासों पर प्राप्त की जा सके। उसके बाद टोनी फ्राकुंजा को तलब किया गया। सतपाल ने बंसल की तरह ही ट्रे में गिलास रखकर उसे पानी पेश किया और फिर जब गिलास उसने ट्रे में वापस रख दिया तो वह उसे लेकर वहां से वापस निकल गया।
मेरी बहन कहाँ है? उसने सवाल किया। हमने उन्हें घर भेज दिया है, प्रभु दयाल बोला। उसने यूँ प्रभु दयाल को देखा जैसे उसे उसकी बात पर विश्वास न आ रहा हो। फिर उससे भी पिछली रात के बारे में सवाल पूछे गए। उसने बताया कि वह दस बजे सो गया था। बीच में एक बार उसकी बहन ने उसे जगाकर चिंता व्यक्त की थी कि हत प्राण घर नहीं लौटा था, लेकिन वह उसे ढांढस बांधकर कि कोई बात नहीं, लौट आएगा, फिर सो गया था। यह बात उसने भी कबूल नहीं की कि रात साढ़े ग्यारह बजे उनके यहाँ कुछ लोग आए थे। लेकिन तुम तो सोए पड़े थे, प्रभु दयाल बोला। तुम्हें क्या मालूम कि घर में कोई आया या नहीं? अगर कोई आया होता, टोनी बोला, तो ज़रूर मालूम होता। यानी कि तुम कोई बहुत गहरी नींद नहीं सोते हो। मैं मामूली सी आहट से भी जाग जाता हूँ। रात को जब हमारा आदमी पादरी साहब के बारे में पूछने आया था तो उस वक्त तुम्हारी नींद खुली थी? खुली थी, लेकिन क्योंकि वह लगभग फौरन ही चला गया था, इसलिए मैंने बिस्तर से निकलने की कोशिश नहीं की थी। दस मिनट और जवाब सवाल का वह सिलसिला चला, फिर उसे भी रुखसत कर दिया गया। मुझे तो नहीं लगता, प्रभु दयाल मुझसे संबोधित हुआ, कि इस आदमी का दिमाग कमजोर है। इसके भाई का तो यही दावा है। मैं बोला, इसके भाई का दावा मुझे मालूम है, तुम अपनी बोलो, तुम्हारा क्या दावा है? उत्तर में मैं केवल मुस्कुराया। ठीक है, वह तनिक बेसब्रेपन से बोला, दूसरे भाई को बुलाओ। मैं पीटर फ्राकुंजा को बुला लाया। उसे भी पानी पेश किया गया और उस प्रकार उसकी उंगलियों के निशान हासिल किए गए। यह सच है, वह बोला, कि मेरी बहन और मेरे भाई को घर भेज दिया गया है? हाँ, प्रभुदयाल बोला, सच है, कोई ऐतराज? मुझे इसमें भी आप लोगों की कोई चाल लगती है। जब हम यहाँ इकट्ठे आए थे तो क्या वापस इकट्ठे नहीं जा सकते थे? जा सकते थे। मुझे नहीं मालूम था कि अपनी गमज़दा बहन और कमज़ोर दिमाग वाले भाई को हमारे यूँ घर भेज देने से आपको ऐतराज होगा। मेरा ख्याल था कि आप हमारे इस एक्शन को पसंद करेंगे कि अपनी इंक्वायरी खत्म हो जाने के बाद हमने उन्हें एक क्षण की फालतू यहाँ रोके रखने की कोशिश नहीं की थी। वह खामोश रहा। फिर भी अगर आपकी जिद उन लोगों के साथ ही यहाँ से रवाना होने की है तो मैं उन्हें वापस बुला लेता हूँ। क्या? वह हड़बड़ाकर बोला। नहीं नहीं, अब उसकी ज़रूरत नहीं। गुड, अब जरा मतलब की बात पर आए। बोलिए, क्या पूछना चाहते हैं आप मुझसे? आप पादरी साहब और मिसेस डेनिंग के अफेयर से वाकिफ थे? नॉनसेंस, वह मुँह बिगाड़ कर बोला, ऐसा कोई अफेयर था ही नहीं। लेकिन इंस्पेक्टर साहब, जोसेफ एक शरीफ आदमी था, एक धर्मपरायण पादरी था। उसकी किसी गैर आदमी की बीवी से आशनाई की बात मैं उस समय पर लगाया जा रहा एक घिनौना इल्ज़ाम समझता हूँ।
यह बात आप इस हकीकत को निगाह में रखकर कह रहे हैं कि उस गैर आदमी की बीवी की लाश पादरी साहब के पहलू से बरामद हुई है। उन दोनों की लाशें इकट्ठी पाए जाने की सौ वजह हो सकती हैं, ज़रूर हो सकती हैं, लेकिन उन सौ में से एक वजह यह भी हो सकती है कि दोनों में आशनाई का रिश्ता था। मैं आपसे बहस नहीं करना चाहता। हम बहस नहीं कर रहे, हम केस की तह तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं। हम आपके जीजा के हत्यारे के चेहरे से नकाब उठाने की कोशिश कर रहे हैं। वह खामोश रहा। उसने बेचैनी से पहलू बदला। अब आप यह बताइए कि पिछली शाम आपकी कैसी बीती थी? इस सवाल का मतलब क्या आप मुझ पर हत्यारा होने का शक कर रहे हैं? सवाल के बदले में सवाल मत कीजिए मिस्टर फ्रांकोजा, प्रभुदयाल सर स्वर में बोला। शाम को मैं घर पर ही था। वह बड़े असहिष्णुतापूर्ण स्वर में बोला। मेरी लड़की का होने वाला पति डिनर पर आमंत्रित था, इसलिए हम सब लोग, मैं, मेरी पत्नी, मेरा लड़का, मेरी लड़की, मेरा होने वाला दामाद घर पर ही थे। डिनर का सिलसिला कब तक चला था? कोई साढ़े सात बजे तक। बहुत जल्दी डिनर ले लिया आपने? जी हाँ। इस जल्दी की कोई खास वजह? कोई खास वजह नहीं। आधा पौना घंटा तो चला होगा डिनर। चला था, यानी कि पौने सात से साढ़े सात तक आप डिनर टेबल पर थे। जी हाँ। वैसे भी अक्सर आप सात के आसपास डिनर कर लेते हैं, या वैसे पिछली शाम को ही हुआ था। हम डिनर जल्दी ही करते हैं। आई सी। घर में आपके दामाद की सूरत में एक मुआजिज मेहमान मौजूद था। बात लिहाज से काफ़ी बातें भी हुई होंगी डिनर के दौरान। जाहिर है। मसलन? क्या मसलन? मसलन क्या बातें हुई थी डिनर के दौरान? क्या विषय था बातों का? मिस्टर इंस्पेक्टर, यह कोई अहम बात नहीं कि डिनर के दौरान हमारे बीच क्या बातें हुई थी। प्रभुदयाल कुछ क्षण स्थिर नेत्रों से उसे देखता रहा और फिर बोला, इस बात का फैसला आपने नहीं, मैंने करना है कि कौन सी बात अहम है और कौन सी बात अहम नहीं है। अगर यह बात अहम नहीं है तो आपको इसका जवाब देने से क्या ऐतराज है? आप खामखा मेरा वक्त जाया कर रहे हैं और साथ में अपना भी। आपके वक्त की मुझे परवाह नहीं, लेकिन अपने वक्त की है। ऊपर से आप सोकर आए हैं और मैंने अभी जाकर सोना है और थोड़ी देर में सवेरा होने वाला है, लेकिन मैं और मेरे मातहतों ने अभी जाकर सोना है। खुदा ने रात सोने के लिए बनाई है, लेकिन हम जाग रहे हैं। इसलिए जाग रहे हैं क्योंकि हमने आपके एक नज़दीकी रिश्तेदार के कातिल का पता लगाना है। कितने अफसोस की बात है कि हमें सहयोग देने की जगह आप हमारे रास्ते में रोड़े अटकाने की कोशिश कर रहे हैं। यह बहस करने की कोशिश कर रहे हैं कि कौन सी बात अहम है और कौन सी बात अहम नहीं है। लेकिन फ़र्ज कर लीजिए नहीं है यह बात अहम, फिर भी आपको इसका जवाब देने में क्या ऐतराज है? जितना वक्त आपने इस बात के अहम होने या अहम न होने की बहस पर जाया किया है, उतने में तो तीन बार आप इसका जवाब दे चुके होते। मोटे तौर पर हम लोगों में तीसवें नेशनल फिल्म फेस्टिवल में नेशनल अवार्ड जीतने वाली फिल्मों से ताल्लुक़ रखती बातें हुई थी और इस बारे में विचार विमर्श हुआ था कि शादी के बाद हमारी बेटी बम्बई जाकर रहेगी या हमारा दामाद राजनगर आकर रहेगा। और भी कुछ हल्की फुल्की बातें हुई होंगी जो कि इस वक्त मुझे याद नहीं आ रही। फिर डिनर के बाद डिनर के बाद हम ड्राइंग रूम में आ गए थे। वहाँ थोड़ी देर बातों का दौर फिर चला था और फिर हमारा दामाद विदा हो गया। उसके बाद मैं कुछ देर एक मैगजीन पढ़ता रहा था और रेडियो सुनता रहा। रेडियो कब तक सुनते रहे थे आप? यही कोई दस बजे तक। फिर फिर मैं बिस्तर के हवाले हो गया था। पूरे दस बजे बिस्तर के हवाले हो जाना मेरा कई सालों से चला आ रहा नियम है। दस बजे ज़रूर सो जाने की मैंने बड़ी पक्की आदत बनाई हुई है। बिस्तर के हवाले होते ही आपको नींद आ गई थी? हाँ। और आपकी पत्नी, वो भी दस बजे सो जाती है? बच्चे? बच्चे अपनी मर्जी के मालिक हैं। हमारे सोने तक तो वे लौटे भी नहीं थे। लौटे नहीं थे? कहाँ से नहीं लौटे थे? फिल्म से। डिनर के बाद वे फिल्म देखने चले गए थे? हाँ, हमारा दामाद उन्हें फिल्म दिखाने ले गया था। आई सी। अभी आपने अपने दामाद के ही आपके घर से विदा होने की बात की थी। यह नहीं कहा था कि आपके बच्चे भी उसके साथ गए थे। मेरे ख्याल से तो कहा था, नहीं कहा था। Then I am sorry. यानी कि जब आपकी बहन ने आपको फ़ोन किया था उस वक्त आप सो रहे थे और आपकी बहन ने आपको सोते से जगाया था। करेक्ट। आधी रात के करीब उसका फ़ोन आया था। वह जोसेफ की फ़िक्र कर रही थी। मैंने उसे तसल्ली दी थी और थोड़ा और इंतज़ार करने के लिए कहा था। मैंने उसे राय दी थी कि अगर और दो घंटे तक जोसेफ वापस न लौटे तो वह मुझे दोबारा फ़ोन करे। फिर उसका दोबारा फ़ोन आया था। उसने बताया था कि कोई आदमी जोसेफ के बारे में पूछता हुआ वहाँ पहुँचा था और इतनी रात गए उसका यूं पूछताछ करने आना उसे बहुत खटका था और उसे जोसेफ के अनिष्ट की आशंका होने लगी थी। मैंने उसे कहा था कि मैं फ़ौरन आ रहा हूँ। फिर मैंने उठकर हाथ मुंह धोए थे, कपड़े बदले थे और चर्च की तरफ रवाना हो गया था। आप जानते ही हैं कि तब आप वहाँ पहले से ही मौजूद थे।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। DHANYAWAD।